दोस्तों आज का वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें किस क्रिप्टो करेंसी में, किस किस क्रिप्टो करेंसी में यहाँ पर फ्यूचर ट्रेडिंग करनी चाहिए और कौन सा ऐसा वक्त है जिस पर हम ट्रेडिंग करते हैं तो अच्छा खासा हमें प्रॉफिट हो सकता है। तो वीडियो को ध्यान से देखना, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए हो सकता है। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है trade for profit YouTube channel में। मैं हूं आपका दोस्त निज़ाम। यहाँ पर लगातार आपको हमारी ओर से क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो दी जाती रहती है ऑनेस्ट तरीके से। यहाँ पे मैंने कल के दिन एक वीडियो अपलोड किया था कि एफ ओ एम सी की मीटिंग दो नवंबर को होनी है, तो इस वीडियो को जाकर देख लेना। काफ़ी एक बड़ा मैटर आपका सॉल्व हो जाएगा। और जो आपको दिमाग में टेंशन बनी रहती है कि फेड रिजर्व का रेट आने वाला है, इंटरेस्ट रेट आने वाला है, इन्फ्लेशन रेट आने वाला है, तो मार्केट किस तरह से बिहेव करेगी, मार्केट गिर जाएगी, तो ये सारे सवालों के जवाब मैंने सिर्फ एक इस वीडियो में आपको दे दिया है। इस वीडियो को जाकर देख लेना। अपने सोलह मिनट, पंद्रह से सोलह मिनट यहाँ पर आप दोगे तो आपको एक बहुत बड़ी जानकारी देखने को मिलेगी। तो चलो दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि बीटीसी का पेयर ओपन किया हुआ है मैंने। यहाँ पर 15 मिनट का चार्ट है और ये बाइनेंस एक्सचेंज का इंटरफेस है ट्रेडिंग का, यानी बाइनेंस एक्सचेंज का जो ट्रेडिंग पैनल है वो है ये। और यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि हम बीटीसी में अगर ट्रेड करते हैं तो बीटीसी काफ़ी दिनों से साइडवेज है और यहाँ पर बीटीसी इसी साइडवेज कंडीशन में अपसाइड मूवमेंट करता है। फिर बीटीसी अगर हम देखेंगे तो इस तरह से अपसाइड मूवमेंट करता है, ठीक है। उसी तरीके से अगर हम देखेंगे बीटीसी को तो बीटीसी डाउन साइड मूवमेंट करता है, फिर अपसाइड, इस तरीके से एक साइडवेज कंडीशन बनी हुई है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं प्राइस के अपडेट तो नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर तो मुझे ये बताना है कि आपको कौन सी, देखो तीन क्रिप्टो करेंसी मैं आपको बताऊंगा जिसमें आपको मैं खुद उसमें ट्रेड करता हूँ, फ्यूचर ट्रेडिंग अगर करता हूँ तो उसमें ही करता हूँ। और कभी कभार अगर कोई और अच्छा क्रिप्टो टोकन किसी में कुछ लगता है कि यहाँ से मार्केट में ऊपर जा सकता है या ये नीचे जा सकता है तो वहाँ पर उसमें भी ट्रेड करने की कोशिश करता हूँ। लेकिन ज़्यादातर मैं सुबह जब ओपन करता हूँ अपने सिस्टम को तो यहाँ पर मैं तीन पेयर को ही देखता हूँ। तो वो कौन से तीन पेयर हैं उसमें आप भी देखो, उसमें आप भी ट्रेडिंग कर सकते हो। अच्छा खासा वॉल्यूम होता है उसमें, और उसको करने की वजह यही है कि उसमें क्वालिटी भी है उतनी, मतलब कि हमें ज़्यादा ना बड़ा लॉस होगा ना बड़ा प्रॉफिट होगा, इतना होगा कि जो हमारे लिए काफ़ी होगा। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने सबसे पहले तो हमें करना ये होता है कि हमें चार्ट को करना होता है श्रिंक। तो अगर हम 15 मिनट के चार्ट पर ट्रेडिंग करेंगे तो हम उससे चार गुना ऊपर का चार्ट देखेंगे। क्या मैंने क्या बोला कि अगर हम 15 मिनट का पैनल लेंगे ट्रेडिंग का तो टाइम फ्रेम का, तो यहाँ पर हम वन आवर टाइम फ्रेम का पहले यहाँ पर ओपन करेंगे और उसको पूरी तरीके से कर देंगे श्रिंक। तो श्रिंक करने के बाद हमें देखने को मिलेगा मार्केट का ट्रेंड। तो मार्केट का ट्रेंड आप देखोगे तो अगर हम देखेंगे तो लगभग ये 18 तारीख के बाद का यहाँ पर 17 जुलाई से लेकर अभी तक का यहाँ पर चार्ट है, ठीक है। तो काफ़ी पुराना चार्ट यहाँ पर हो गया। तो हम देखेंगे इस पॉइंट से, ठीक है। यहाँ से अगर हम देखेंगे तो मार्केट नीचे जा रही है और यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो मार्केट में थोड़ा सा अप डायरेक्शन देखने को मिल रहा था। अब इसको जब पीछे आप देखोगे तो ये एक अप ट्रेंड आपको इस तरीके से देखो, ये मार्केट ऊपर जाती दिख रही थी। अभी क्या हो रहा है, मार्केट नीचे, यानी मार्केट का ट्रेंड डाउन। तो कहने का मतलब ये है कि हम जब इस ट्रेंड को देखेंगे तो हमें ये समझ में आएगा कि हमें किस ओर जाना है। तो सबसे पहले ट्रेंड आप ज़रूर देखो, क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि ट्रेंड इज़ योर फ्रेंड. तो सिंपल हमें समझ में आ गया, मार्केट अच्छा खासा गिरी, फिर थोड़ा सा राइज हुई, फिर अच्छा खासा गिरी, फिर राइज हुई, और इस तरह से एक ट्रेंड लाइन को रिएक्ट करती हुई चल रही है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हमने ट्रेंड लाइन को लगा लिया, इसको यहाँ पर हमने हटा दिया पुरानी ट्रेंड लाइन को। तो ये हमें दिखाई पड़ गया कि लगभग अगर बात करेंगे तो 14 अगस्त के बाद से अभी तक मार्केट में एक डाउन साइड डायरेक्शन हमें देखने को मिल रहा है। और सपोर्ट हमें कहाँ पर बनता दिख रहा है, सपोर्ट अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर सिंपल सा एक लाइन को मार्क कर लेते हैं। दो लाइंस मार्क किया करो हमेशा, ठीक है। ये दो लाइंस को मैंने यहाँ पर मार्क कर लिया तो ये एक सपोर्ट एरिया दिख रहा है और ये एक ऊपर से ट्रेंड डाउन आ रहा है, ठीक है। अब हम चलते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट पर। देखो सबसे पहले यहाँ पर मैं ये बताने जा रहा हूँ कि आपको सबसे पहले तो ये समझना होता है कि ट्रेडिंग सेशन कब चेंज होता है। हर एक्सचेंज का ट्रेडिंग सेशन चेंज होता है, मतलब जैसे कि कोई एक ऐसा पर्टिकुलर टाइम होता है जहाँ पर सेशन चेंज होता है। देखो क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग तो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चलती है, कभी बंद तो होती नहीं है। तो यहाँ पर ये समझना काफ़ी मुश्किल हो जाता है कि कब यहाँ पर सेशन चेंज हो रहा है, कब यहाँ पर वॉलेटिलिटी आ सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर वही बताने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले टाइम की बात करते हैं। उस टाइम के समझने के लिए आपको करना सिंपल सा ये होगा, फिफ्टीन मिनट का चार्ट हमने कर लिया। वन आवर के चार्ट पर आने के बाद सबसे पहला काम आपको ये करना है, वन आवर के चार्ट पर गए, फिफ्टीन मिनट पर आ गए, वहाँ पर हमने कुछ थोड़ा बहुत लेवल्स वगैरह लगाए थे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ये जो सेटिंग का एक ऑप्शन दिख रहा है, देखो ये बाइनेंस एक्सचेंज का पैनल आप देख लो, बाइनेंस डॉट कॉम, ठीक है। तो बाइनेंस एक्सचेंज का फ्यूचर का पैनल है ये। एक मिनट, देखो ये चला गया, तो फुल चार्ट पर कर लेते हैं। ये फिफ्टीन मिनट का चार्ट है, ठीक है। तो ये सपोर्ट एरिया दिख रहा है, ठीक, सपोर्ट एरिया बढ़िया दिख रहा है। ये ऊपर की टेन लाइन जो रेजिस्टेंस दे रही है। तो अभी यहाँ पर सिंपल हमें समझना ये है पहले कि अभी यहाँ पर टाइम फ्रेम का मतलब किस टाइम पर वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है। तो उसको समझने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर देखो ये छोटा सा एक ऑप्शन आपको सेटिंग का दिखेगा, जहाँ पर मेरा कर्सर है, ये देखो, ठीक है। इसको हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक सेशन ब्रेक का ऑप्शन होता है। ये सारी चीज़ें आपको बताई नहीं जाती हैं। देखो यहाँ पर जैसे ही सेशन ब्रेक को आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको सिंपल सा क्या दिखने लगेगा, कुछ लाइंस वगैरह दिखने लगेंगी। तो ये लाइंस क्या हैं, ये लाइंस मेरे भाई ये हैं कि यहाँ पर अगर चार्ट को जब यहाँ पर इस तरह से कर दोगे, रिफ्रेश कर लिया हमने चार्ट को, तो देखो ये लगभग ये सेशन स्टार्ट होता है बारह बजे।
रात के बारह बजे, और उसके बाद दूसरे दिन रात के बारह बजे ये ख़त्म होता है। तो ये ट्वेंटी फोर आवर्स का डेटा यहाँ पर हमें मिल जाता है। अब सिंपल से हमें करना क्या होता है, यहाँ पर हमें ये समझ में आ गया कि ये देखो ये सेशन है बारह बजे रात का। तो अब बाइनेंस एक्सचेंज की बात करोगे तो यहाँ पर देखो हर एक्सचेंज का सेशन मेरे ख्याल से आई थिंक अलग अलग होता है। यहाँ पर मैं बाइनेंस की बात कर रहा हूँ और किसी एक्सचेंज की अगर आप देखोगे तो लगभग इसी के आसपास ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, अब देखो बात समझो, ये सेशन यहाँ पर स्टार्ट हुआ बारह बजे। आप देखो मार्केट में तीन कैंडल बनी बड़ी बड़ी, वोलेटिलिटी हुई हुई। तो यहाँ पर ये कैसे हुआ, यहाँ पर ये ऐसे हुआ मेरे भाई कि देखो ये इस दिन जो ट्रेडिंग हुई थी यहाँ पर पिछले दिन का हमें हाई और लो मार्क करना होता है, जिसको बोलते हैं प्रीवियस रेंज ब्रेकआउट यानी पीआरबी स्ट्रेटजी। इससे पहले भी मैं एक बार बता चुका हूँ। तो देखो हाई लगभग अगर हम देखेंगे तो कमोबेश ये बना था, ठीक है। मार्केट में लो क्या बना था, मार्केट में लो अगर हम देखेंगे तो ये नीचे की विक थोड़ा सा छोड़ दो, थोड़ा सा अपने हिसाब से देखो ये भी कनेक्ट हो गया, ये भी कनेक्ट हो गया, ये भी कनेक्ट हो गया, यानी एक मजबूत यहाँ पर सपोर्ट बन रहा है। और ये रेजिस्टेंस मार्केट इसके अंदर ट्रेड कर रही थी पिछले दिन, ये आज के दिन की मतलब कल के दिन की मैं बात कर रहा हूँ, तो उसके पहले वाले दिन मार्केट इस रेंज में ट्रेड कर रही थी। अब देखो बारह बजे जैसे ही मार्केट मतलब यहाँ से सेशन चेंज हुआ, ठीक है, उसके बाद मार्केट में आप देखो कि उसके बाद धड़ाम से गिरावट हुई। कितनी हुई, अगर यहाँ पर देखोगे तो लगभग उन्नीस हज़ार एक सौ अट्ठावन के आसपास प्राइस था, और जो कि यहाँ पर हमें देखने को मिला अट्ठारह हज़ार आठ सौ तिरासी। तो फ्यूचर ट्रेडिंग के लिए बड़ा मूवमेंट है। अब देखो इतना यहाँ पर ब्रेकडाउन हो गया। अब यहाँ पर क्या करना होगा, हमें आरएसआई को लगाना होगा। आरएसआई एज इट इज़ जो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट सेटिंग है कुछ नहीं चेंज करना है इसमें, आरएसआई को यहाँ पर आपको लगाना है। अब आरएसआई क्या देखा आपने, बिल्कुल ओवर सोल्ड हो गई, ठीक है, पच्चीस के लेवल पर, लगभग पच्चीस के लेवल पर आ गई। और उसके बाद जब इतनी आरएसआई ओवर सोल्ड होगी, जाहिर सी बात है उसमें कुछ अपसाइड मूवमेंट आएगा। तो हम ट्रेड लेंगे यहाँ से, मतलब यहाँ कहीं पर हमने ट्रेड ओपन किया और इस रेजिस्टेंस एरिया तक, ठीक है, ये रेजिस्टेंस एरिया होगा हमारा, ये टूटेगा, रिटेस्ट हुआ, देखो दूसरा रेजिस्टेंस एरिया, तो ये लेवल पिछले दिन के हैं। तो यहाँ पर हमें दो ट्रेड मिले, एक ट्रेड तो ये छोटा सा मिला, उसका जब मार्केट ने इस लेवल को ब्रेक किया, यहाँ पर आकर रिटेस्ट किया, दोबारा हमें ट्रेड मिला यहाँ से यहाँ तक। तो ये आपको समझ में आ गया कि यहाँ पर किस टाइम में वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती। कभी भी आप देख लेना, देखो यहाँ पर आ, कभी ऐसा भी होता है कि मार्केट बहुत ज़्यादा साइडवेज होती है तो वॉलेटिलिटी उतनी नहीं होती है, लेकिन जब ये सेशन ब्रेक के ये लाइंस आप आप लगा लेते हो और पीआरबी स्ट्रेटजी का यूज़ करते हो तो काफ़ी कुछ आपको टाइम का समझ में आ जाता है किस टाइम आपके लिए बेस्ट है। यहाँ पर देखो ये वॉलेटिलिटी हुई थी तो ये रेंज यहाँ पर जो सपोर्ट था ये ब्रेक हुआ था, अच्छा खासा यहाँ नीचे नीचे गिरा था और उसके बाद ये ऊपर गया था, क्योंकि यहाँ पर हमें आरएसआई ने इंडिकेट किया था कि आरएसआई काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड हो गई है। उसी तरीके से ओवरबाउट कंडीशन भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी आरएसआई पर। ये देखो ये ओवरबाउट कंडीशन हुई और मार्केट एकदम से धड़ाम नहीं हुई, लेकिन मार्केट यहाँ पर एक रेंज क्रिएट कर दी। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है मेरे भाई कि प्राइस एक्शन।
हमें क्या बता रहा है यहाँ पर, जो मैंने आपको सेशन ब्रेक का जो ऑप्शन बताया है ये हमें प्राइस एक्शन बताता है, ठीक है, प्राइस एक्शन बताता है। तो प्राइस एक्शन क्या है कि 24 घंटे के अंदर मार्केट ने किस, कहाँ सपोर्ट, मतलब कहाँ पे एक लो एरिया बनाया और कहाँ पर एक हाई एरिया बनाया, मतलब कहाँ पर सपोर्ट बनाया और कहाँ पर रेजिस्टेंस बनाया, तो ये कहने का मतलब है, ठीक है। तो अब जैसे कि इस दिन के लिए आप जाओगे तो ये यही लाइन को थोड़ा सा ड्रैग करके ऊपर कर लो और पीछे थोड़ा सा देख लेना कि ये कनेक्ट हो रहे हैं और पॉइंट इस पर, ठीक है। तो ये हमारा ये हो गया और उसके बाद हमने लगभग सपोर्ट ये कर लिया, तो मार्केट इस रेंज में ट्रेड हुई थी। तो ये सही समय होता है ट्रेडिंग करने का। बाकी स्पेशली अगर कोई आपको बताए कि इतने बज के इतने मिनट पे ही ट्रेडिंग करना, तो कोई मुहूर्त तो होता नहीं है ट्रेडिंग में कि इस वक्त ही करना, उसके बाद मत करना, वरना फिर आप कुछ प्रॉफिट वगैरह नहीं कर पाओगे। मेरे भाई यहाँ पर सिंपल तो समझो कि मार्केट जब यहाँ पर इस तरीके के सेशन ब्रेक हुए, मतलब ये पूरा 24 घंटे का डेटा है बाइनेंस एक्सचेंज का, तो मार्केट ने किस रेंज के अंदर ट्रेड किया। अब उस रेंज का अगर नीचे के साइड ब्रेकडाउन हो गया तो बड़ा ट्रेड मिलेगा, ऊपर के साइड ब्रेकआउट हो गया तो बड़ा ट्रेड मिलेगा। अब देखो यहाँ पर इस दिन यहाँ पर देखोगे तो अगर हम देखते हैं तो एक रेक्टेंगल बॉक्स को लेंगे, ये देखो इस एरिए में यहाँ से यहाँ तक ट्रेडिंग हुई थी, ठीक है, लगभग यहाँ से यहाँ तक ट्रेडिंग हुई थी। ये ब्रेक हुआ तभी सडन फॉल हुआ था और यहाँ पर सपोर्ट बनाया, आरएसआई बिल्कुल ओवरसोल्ड हुई और अच्छा खासा में ट्रेड वापस फिर मिल गया। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर एक सवाल का आपको हल मिल गया कि यहाँ पर हमें किस वक्त ट्रेडिंग करनी चाहिए। ट्रेडिंग का कोई परफेक्ट वक्त नहीं होता है, हमें यहाँ पर 24 आवर्स का डेटा निकालना है, उसके बाद कोई सपोर्ट ब्रेक हो रहा है तो शॉर्ट के ट्रेड लेना है, कोई रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहा है तो बाई साइड जाना है, ठीक है, सिंपल सा है। अब यहाँ पर चलते चलते वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा कि किस क्रिप्टो करेंसी में हमें ट्रेडिंग करनी चाहिए और मैं किस क्रिप्टो करेंसी में ज़्यादा ट्रेडिंग करता हूँ उसके बारे में। तो सिंपल तो हम यहाँ पर आ गए, ठीक है, और यहाँ पर ये B T C U S D T आपको देखने को मिल रहा है। सिंपल से आप इसको क्लिक करोगे तो इस तरीके की एक लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। आप देखोगे B T C, B N B, Ethereum, तो यही सीरियल वाइज यहाँ पर होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम जिसमें सबसे ज़्यादा होगा वो सबसे ऊपर होगा, उसके बाद जिसमें इस तरह से यहाँ पर इसको रैंकिंग दी जाती है। तो यहाँ पर B T C, B N B, Ethereum, ये तीन क्रिप्टो करेंसी में मैं ट्रेड करता हूँ। चौथी क्रिप्टो करेंसी में जब ट्रेड करता हूँ तो थोड़ा सा जो रिस्क है मेरा वो बढ़ जाता है, लेकिन ये तीन क्रिप्टो करेंसी में जब मैं ट्रेड करता हूँ तो थोड़ा सा रिस्क मेरा मैनेज होता है, क्योंकि इसमें लिक्विडेशन प्राइस थोड़ा सा दूर होता है। कभी भी आप करके देख लेना, यही तीन पेयर होते हैं जो अच्छे से इसमें मतलब आपको लिक्विडिटी भी मिलेगी, वॉल्यूम भी मिलेगा और दूसरे थोड़ा सा वॉलेटिलिटी भी इसमें मिलेगी। अब यहाँ पर जैसे हमने बीटीसी के चार्ट को ओपन किया था, वहीं पर अगर हम इथेरियम के चार्ट को ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह से नज़ारा देखने को मिलेगा। देखो सेशन ब्रेक यहाँ पर सिर्फ मैंने किया और आरएसआई को लिया है, ठीक है, इसके अदरवाइज से ज़्यादा कुछ नहीं लिया है। अभी देखो क्या है ये, जैसे कि इस दिन यहाँ पर बात करेंगे 19 अक्टूबर की, तो दो लाइंस लेंगे, और इस तरह से मार्क किया एक एरिए को, और ये हमने इसका लो एरिया यहाँ पर पकड़ा। तो हम क्या देख रहे हैं कि उसके दूसरे दिन यानी कल के दिन 20 तारीख को, 20 अक्टूबर को भी मार्केट उसी में रेंज में ही ट्रेड की। तो हमें समझ में आ गया ना कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस हमें मिल रहा है। तो प्राइस एक्शन मेरे भाई यही होता है। अब प्राइस एक्शन के साथ जब हम कंबाइन करते हैं किसी अच्छी क्रिप्टो करेंसी को जिसमें मतलब वर्ल्ड के काफ़ी लोग उसमें ट्रेडिंग कर रहे हैं, फ्यूचर ट्रेडिंग कर रहे हैं या स्पॉट ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो फिर वहाँ पर और सोने पे सुहागा हो जाता है। तो अभी आप देख लो यहाँ पर एक दिन, दो दिन, तीसरे दिन भी मार्केट अभी उसी के बीच में फंसी हुई है। अब या तो इसको तोड़ कर ऊपर जाएगी और या तोड़ कर नीचे आएगी। मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर, मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर बारह सौ पचहत्तर को ब्रेक करते हैं तो हम नीचे जा सकते हैं थोड़ा सा, क्योंकि ये सपोर्ट बन रहा है। यहाँ पर गिर के मार्केट आई थी, सपोर्ट लेने के बाद यहाँ से ऊपर चली थी। देखो ये कितना अच्छा ट्रेड है। यहाँ पर बारह सौ पचहत्तर के बाद यहाँ पर तेरह सौ दस तक मार्केट ऊपर गई थी। तो ये सिंपल सा सिनेरियो आपको समझा देती है मार्केट। होता यह है कि आप चार्ट कहीं पर भी बीच से देखना शुरू कर देते हो, बड़ी बड़ी कैंडल देखना शुरू कर देते हो, आपको समझ में नहीं आता। अब देखो सिंपल सा डायरेक्शन समझ में आ रहा है ना कि मार्केट साइडवेज कंडीशन में जा रही है। ये यहाँ से ब्रेकडाउन हुआ, मार्केट नीचे आई, अभी मार्केट यहाँ पर फंसी हमें दिख रही है इथेरियम की। ये देखो, ये रेक्टेंगल बॉक्स को इस तरह से लगा लोगे तो और अच्छे समझ में आएगा। दिख रहा है ना? अब इस रेक्टेंगल बॉक्स के बाहर कहीं ना कहीं तो निकलेगी, नीचे निकले या ऊपर निकले, तो थोड़ा सा इस पर नज़र रखो। तो जिस वक्त ट्रेड मिलेगा आपका सही समय वही है। आ गई बात समझ में? तो बिल्कुल इतने बज के इतने मिनट पर ट्रेड लेना, ये सब बेकार की बातें हैं। काफ़ी लोग आपको बोलते हैं बस इतने बज के इतने मिनट पर ये ट्रेड बनेगा, ऐसे होगा वैसे, तो वो मेरे भाई बेकार की बात है। प्राइस एक्शन के अनुसार चलोगे, प्राइस एक्शन सुप्रीम है। प्राइस एक्शन को हमने देखा, अब देखो इथेरियम में भी मैं दिखा देता हूँ। ये सपोर्ट हमें पहले इस दिन से ये सपोर्ट हमें मिला था बीस तारीख को, उन्नीस तारीख को ये सपोर्ट हमें मिल गया था बीस तारीख के लिए। यहाँ पर आर एस आई बिल्कुल ओवरसोल्ड हुई, तो थोड़ा सा हमें यहाँ पर हमारा दिल मजबूत हुआ कि भाई आर एस आई काफ़ी ओवरसोल्ड हो गई है। आर एस आई क्या बताती है? आर एस आई बताती है मार्केट की स्ट्रेंथ। तो यहाँ पर जाहिर सी बात है थोड़ी सी बाइंग तो आएगी, क्योंकि प्राइस काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गया, डिस्काउंट ऑफर आ गया है इथेरियम में, तो यहाँ से मार्केट ऊपर चली गई। तो सिंपल सा फंडा है मेरे भाई, थोड़ा सा लॉजिक के साथ यहाँ पर करोगे, दिमाग को लगाओगे तो बहुत अच्छे खासे प्रॉफिट हो सकते हैं। तो उम्मीद करूँगा कि वीडियो बड़ा है, बोर कर सकता है आपको, लेकिन है बड़े काम का। नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। और चलते चलते एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो या पहली बार देख रहे हो तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें। हमारी ओर से जब भी जानकारी आपको मिलेगी ऑनेस्ट तरीके से मिलेगी। नेक्स्ट अपडेट में फिर किसी यूनिक कंटेंट के साथ आपके सामने हाजिर होता हूँ। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।